क्या आप Harry Potter की तरह दिवाल के आर पार जा सकते हो या फिर Harry Potter की भी तरह भी नहीं क्या आप दिवाल के आर पार जा सकते हो आप जिनको Harry Potter नहीं पता मैं सिर्फ एक मिनट टाइम लूँगा और आपको explain करूँगा कि क्या है Harry Potter एक movie series जिसमें एक छोटा सा concept होता है कि वहाँ पे दिवाल के आर पार जा सकते हो या फिर नहीं तो सुरू करते हैं तो अब दिवाल के आर पार जाने का देखो यार मतलब क्या है अगर हम दिवाल के आर पार जाने जैसे Harry Potter movie दिखाया गया तो वो तो जादू से जाते है ठीक है अब human जादू तो कर नहीं सकते है और जादू तो बिकान होने का मतलब क्या होता है क्यर, ये तो एक मुहावरा है पर इसका मिनिंग ये होता है कि अगर आप कुछ भी बोल रहे हैं तो आपकी आवास एक दिवाल के आरपार भी जा सकती है नॉर्मल घर की दिवाल में अगर आप बोलेंगे कुछ भी तो आपकी जो आवाज होगी वो दिवाल के आर पर जाएगी तो अब अगर हम इसको साइंट फिक परस्वेक्टिव से देखें तो आपकी आवाज दिवाल के आर पर गई कि अगर इस दुनिया में कोई भी चीज मूव कर रही है एक जगा से दूसरे जगा जा रही है वो एक वे भी है और एक पार्टिकल भी है तो क्या इसका मतलब यह कि आप दिवाल के आर पर जा सकते हो वेल जा भी सकते हो नहीं भी जा सकते हो तो देखते हैं अब पहले हम यह बात करते हैं कि याडि़ साउंड के जो वेव हैं वो क्यूं दिवाल के आर पर चली जाती है अब जो साउंड की वेव से वह 300 किलोमेटर पर आर की स्पीड से चलती है और अगर इस speed में कोई भी particle travel करेगा तो वो wave में convert हो जाएगा और ऐसी wave में convert हो जाएगा जो एक दिवाल के आरपार जा सकती है On the other hand, आप इस formula से देख सकते हो कि अगर कोई चीज move करती है तो उसकी wavelength क्या होती है basically तो अगर आप humans की बात करें तो humans अगर इतनी speed से चलते हैं जिससे इनकी wavelength ऐसी हो जाए जो दिवाल के आरपार जा सके तो humans survive नहीं कर पाएंगे तो फिर हम क्या दिवाल के आरपार कैसे जाएंगे तो one word answer है कि इनसान नहीं जा सकता क्यों क्योंकि हम जैसे ही अपनी speed को बढ़ाएंगे हमारी body का mass भी बढ़ने लगेगा तो हम उस speed में जा ही नहीं सकते कि हम ऐसी wavelength में convert हो जाए जो दिवाल के आरपार जा सके अब atoms और ये particles क्यों चले जाते हैं दिवाल के आरपार इसलिए क्योंकि इनका जो mass होता है वो बहुत negligible type में होता है और इनकी speed almost speed of light की होती है जो atoms के अंदर particles होते है इलेक्ट्रॉन्स वगयरा तो इसलिए जो atoms होते हैं वो दिवाल के आरपार जा सकते हैं लेकिन अगर हम बात गए humans की तो humans दिवाल के आरपार नहीं जा सकते हैं तो कैसा लगा आपको वीडियो जरूर बताएं अगर आपको इस वीडियो से एक परसेंट भी कुछ नया जानने को मिला तो लाइक करें जिससे वीडियो दूसरी लोगों तक पहुंचे इस चैनल को help हो उस चीज से दूसरी वीडियो को देखने के लिए आप इन वीडियो को देख सकते हैं तिल दे नेक्स्ट वीडियो थैंक्स